सब्सक्राइब करते हैं अब देखेंगे कि इंडिवीजुल लेवल पे मतलब एक परसन से दूसरे परसन तक हम अपनी कम्मिकेशन कैसे यूज करते हैं अपने मैसेज कैसे पहुंचाते हैं हम अपने फ्रेंद्स और रृटिवीज के साथ अपने मैसेज करते हैं अपने मैसेज पहुंचाते हैं ander कि इस पीच्चर में ये फ्रेंद से आपस में बात कर रही हैं तो ये एक दूसरे तक मैसेज पहुंचा रही हैं let us see how many different methods of different methods आएंगे जिससे हम communication कर सकते हैं letters letters मतलब हम letter लिखे send कर सकते हैं post office की थूँ उसके लाइक दिस we can send a letter through the post office or career service career करवा सकते हैं telegram urgent messages can be sent through a telegram telegram के थूँ हम अपने messages भेज सकते हैं telegram का invention किस ने किया था the system of sending messages to telegram wires was invented by Samuel Morse Samuel Morse ने टेलिग्राम का invention किया था next है telephone telephone से हम dial करते है numbers बगरा messages एक दूसरे तक पहुंचा सकते हैं बहुत easily the telephone is the fastest and convenient में यह सबसे fastest means of communication माना जाता है क्योंकि हम इसे बोल के अपने messages पहुंचा सकते हैं telephone का invention किस ने किया था Alexander Graham Bell in 1876 so it is very important questions for you who invented telegram who invented the telephone यह आप देख रहे हो dial pad बना आप अपने phone call पर भी जब phones बगरा यूज करते हो call करने के लिए तो इस तरीके से dial pad आप dial करते हो number तो यह आप जो यूज करते हो वह मतलब सिंपल जो वो होते हैं STD होते हैं या फिर ISD होते हैं STD यूज होता है within same city और same state और ISD यूज होता है आउट ओफ तर कंट्री मोबाइल फोन्स जो आजकल हर किसी के पास होते हैं वह मतलब कहीं भी कैरी किये जा सकते हैं आप अपनी फ्री में या कहीं और भी भेजना है तो प्रिंटेड मैटर से हम फैक्स मशीन की हैं से भेज सकते हैं नाइक्स है इमेल आज कल आपने सुना होगा कि इंटरनेट के थूप हम इमेल आईदी बनाते हैं तो हम अपने मैसेजिस ऑफिशिल मैसेजिस के लिए यूज किया जाता